हेलो दोस्तों, welcome to Gtech poly. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं polytechnic के Secondsemester के applied Mathematics सेकंड की, जिसमें कि मैं आज सबसे पहले आपको इसका Syllabus बताऊंगा। क्योंकि आप सभी जानते हैं कोरोना पेंडेमिक के कारण हमारी ऑफलाइन क्लासेस नहीं चल पाएंगी, तो इसीलिए आपका जो applied Mathematics सेकंड है इसको हम ऑनलाइन कवर करेंगे। तो आज की इस क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि mathematics का Syllabus क्या है एंड इसमें जैसे कि आप देख रहे हैं चार पार्ट हैं, तो किस पार्ट से कितने नंबर में एग्जाम में पूछा जाएगा एंड हम उसको किस वे में कवर करने वाले हैं। एंड दोस्तों आपकी जो mathematics की क्लासेज होंगी, हम कोशिश करेंगे कि लाइव क्लास हो आपकी, तो मैं लाइव क्लास की डेट भी बताऊंगा, आपको टाइम भी बताऊंगा कि कब से हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए पहले समझते हैं इसका Syllabus क्या है। बहुत ध्यान से देखना और एक एक चैप्टर को मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि इसके अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे, कैसे कैसे कवर करने वाले हैं। छोटी सी वीडियो रहेगी, पाँच से दस मिनट में कवर हो जाएगा, ध्यान से समझना इधर। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें पार्ट वन है इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट, यानी समाकलन गणित फर्स्ट। एक और चीज, यहाँ जो मैं आपको पढ़ाऊंगा mathematics, ये इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज में रहेगा, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है एंड ध्यान से समझना है। <clears throat> तो देखिए पहला पार्ट जो है इसका क्या है, इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट है ये, यानी समाकलन गणित फर्स्ट। इसमें टोटल पांच चैप्टर हैं, ठीक है। और ये जो आपका पार्ट वन है दोस्तों, ये इंडेफिनिट इंटीग्रल है, यानी इंटीग्रल दो तरह के होते हैं, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा तो मैं आपको बता दूं, दो तरह के इंटीग्रल होते हैं, एक होता है डेफिनिट और दूसरा होता है इंडेफिनिट। तो ये वाले पांच चैप्टर हैं इसमें, ये इंडेफिनिट इंटीग्रल के हैं, यानी अनिश्चित समाकलन के। ऐसा इंटीग्रल जिसकी कोई निश्चित वैल्यू पता ना हो पहले से, तो उसे अनिश्चित समाकलन कहते हैं। तो इसमें पांच पार्ट हैं टोटल। जैसे पहला है आप, सॉरी पांच चैप्टर हैं इसमें, तो पहला है आपका समाकलन यानी इंटीग्रेशन। तो इसमें पहले चैप्टर में हम जानेंगे इंटीग्रल की डेफिनेशन क्या होती है, क्या होता है इंटीग्रल एंड उसके बेसिक फॉर्मूले क्या होते हैं, एंड यहाँ हम सीख लेंगे कि इंटीग्रल करते कैसे हैं। एटलीस्ट हम यहाँ ये समझ लेंगे कि इंटीग्रल हमें कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। एंड दूसरा है हमारा प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन यानी इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन। और इसके बाद ये है आपका सब्सटीट्यूशन, मतलब होता है हमें प्रतिस्थापन करना है, इसमें एक वेरिएबल की जगह दूसरा वेरिएबल रख करके तब इंटीग्रल को सॉल्व करना है। That means हम इसमें मान करके इंटीग्रल सॉल्व करेंगे। जैसे हम कह देंगे साइन थीटा बराबर टी मान लिया या साइन एक्स बराबर टी मान लिया, तो इस तरह मान करके जो इंटीग्रल सॉल्व करने होंगे हमें वो सेकंड चैप्टर में हम पढ़ेंगे, ठीक है। एंड तीसरा है हमारा खंड से समाकलन यानी इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। अब इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में क्या करेंगे, जैसे आपने डिफरेंशियल में पढ़ा था दो फंक्शन दिए जाते थे, first function into second function, तो दो फंक्शन का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो उनका इंटीग्रल क्या होगा वो हम इसमें जानेंगे खंड से समाकलन में, क्लियर। एंड चौथा पढ़ेंगे हम आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, integration by partial fraction. Partial fraction के द्वारा इंटीग्रेशन कैसे करते हैं ये हम चौथे चैप्टर में सीखेंगे, ठीक है। एंड उनकी पहचान क्या होती है, कैसे पहचानेंगे हम किस क्वेश्चन को पार्शियल फ्रैक्शन से करना है किसको नहीं करना है, सब कुछ बताऊंगा इसमें आपको चौथे चैप्टर में। एंड पांचवा चैप्टर है हमारा कुछ विशिष्ट समाकलन यानी सम स्पेशल इंटीग्रल्स।
तो स्पेशल इंटीग्रल में क्या होगा, कुछ विशेष फॉर्मूले लिखवाए जाएंगे आपको एंड उनके कुछ स्पेशल फंक्शन होंगे, उनको हम सॉल्व करेंगे इस पांचवें चैप्टर में। तो अगर हम बात करूं दोस्तों ओवरऑल इन पांच चैप्टर्स के, यानी पार्ट वन की, तो जो पार्ट वन है हमारा ये पंद्रह से बीस नंबर में, कितने fifteen to twenty, fifteen to twenty marks में आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा आपको यूपीवीटी के एग्जाम में। एक चीज़ और बता दूं, मैं यहाँ आपको जो पढ़ाऊंगा mathematics, ये जितने बच्चे यूपी वाले हैं तो यूपी वाले बच्चे सभी सार्थक की बुक खरीदेंगे, ठीक है, क्योंकि मैं आपको अभी telegram channel का लिंक भी दूंगा, जो भी आपको डाउट्स होंगे, एक्सरसाइज जैसे हम प्रॉपर ऑफलाइन क्लास में पढ़ते थे सेम वैसे ही ऑनलाइन पढ़ेंगे। पहले मैं आपको यहाँ बेसिक पढ़ाऊंगा, चैप्टर के बारे में बताऊंगा, फॉर्मूला समझाऊंगा अच्छे से, साथ साथ आपको नोट्स भी बनाने हैं, लाइव क्लास भी रहेंगे, साथ में भी कमेंट्स कर सकते हैं आप। एंड इसके अलावा बाद में अगर आप वीडियो देखते हैं तो उसके लिए कोई भी डाउट होता है आपको, तो आपको सार्थक वाली बुक लेनी है जो यूपीवीटी के बच्चे हैं, अजय कुमार वाली। तो आपको करना क्या है, जो भी क्वेश्चन जिस किसी भी एक्सरसाइज का आपको समझ नहीं आता तो मैं आपको telegram channel का लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ भी ज्वाइन कर लेना, तो आपको उस फोटो क्लिक करके क्वेश्चन का मुझे सेंड कर देना है। एंड जो बच्चे हमारे ऑफलाइन क्लासेस वाले हैं वो WhatsApp group में भी शेयर कर सकते हैं क्वेश्चन को, मैं आपको सॉल्व करके या तो वीडियो के माध्यम से या नोट्स में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, क्लियर। एंड दूसरी चीज़, जो बच्चे हरियाणा से हैं या मध्य प्रदेश या फिर अदर किसी भी स्टेट से हैं, तो आप अगर आपके Syllabus में mathematics है इस बार, तो आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना। बेसिक सभी मैथ सेम होते हैं, बस आपको अपना Syllabus प्रेफर करना है कि आपके Syllabus में इनमें से कौन कौन से चैप्टर्स हैं एंड उन्हीं चैप्टर्स की क्लासेस आपको अच्छे से समझनी है। क्वेश्चंस आप भी अपनी बुक का भेज सकते हैं, चाहे आपकी कोई सी भी बुक चलती हो आपके यहाँ, आप उस बुक का भी क्वेश्चन मुझे दे सकते हैं, मैं आपको यहाँ सॉल्व करा दूंगा, क्लियर ना। तो पांच चैप्टर हो गए, ये कितने नंबर में है, पंद्रह से बीस मार्क्स में हो गया आपका ये पार्ट वन, पंद्रह से बीस मार्क्स में आएगा पार्ट वन, क्लियर। एंड बात करें पार्ट टू की दोस्तों, इसमें जो आपका सेकंड सेम का मैथ है ये टोटल का टोटल इंटीग्रल ही समझे अपने आप में एक तरह से, क्योंकि चौदह में से दस चैप्टर आपके इंटीग्रेशन के हैं और दस चैप्टर में कम से कम पैंतीस से पैंतालीस तक वेरी करेंगे, ये चालीस चालीस नंबर में केवल यही दोनों आ जाएंगे, दोनों पार्ट। तो आपको इंटीग्रल बहुत ध्यान से पढ़ना है। एंड आगे जब आप पढ़ेंगे सेकेंड ईयर में जा करके, तो आपका जो सिविल को छोड़ के बाकी सभी मैकेनिकल वाले, इलेक्ट्रिकल वाले या सीएस वाले सभी के पास mathematics है, जो कि थर्ड मैथ है आपका, तो उसमें बहुत हेल्प करेगा ये, इसलिए आपको बहुत ध्यान से समझते चलना है, ठीक है। बात करते हैं पार्ट टू की, तो पार्ट टू है आपका इंटीग्रेशन कैलकुलस सेकंड, यानी समाकलन गणित सेकंड। इसमें भी टोटल पांच चैप्टर हैं, जिनमें से मैं आपको पहले ही बता दूं चैप्टर नंबर एट आपके Syllabus में नहीं है ये वाला, माध्यमान यानी कि मीन वैल्यू, इससे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, आप इसको स्किप कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं, मैं फिर भी यहाँ आपको पढ़ा दूंगा इसे, ठीक है। एंड बात करें इसमें, तो इसमें छठा चैप्टर है आपका निश्चित समाकलन यानी डेफिनेट इंटीग्रल। तो यहाँ हम डेफिनेट इंटीग्रल के बारे में पढ़ेंगे, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, कैसे सॉल्व किया जाता है, सब कुछ जानेंगे। एंड अगला सातवां चैप्टर है हमारा समाकलन के अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशंस ऑफ इंटीग्रेशन। समाकलन के अनुप्रयोग में क्या होगा कि हम इस इंटीग्रल का यूज कहाँ करेंगे, एरिया कैसे निकालेंगे किसी भी कर्व का, तो ये सब हम इसमें जानने वाले हैं, किसमें, समाकलन के अनुप्रयोग में, ठीक है। आठवां माध्यमान मीन वैल्यू है, आपको कोई आवश्यकता नहीं है पढ़ने के यूपीवीटी बोर्ड वाले बच्चों को, क्योंकि आपके एग्जाम में ये आएगा नहीं, और वैसे भी काफी छोटा सा चैप्टर है, एक पेज का, मैं सिंगल वीडियो में आपको कवर करा दूंगा इसे, ठीक है।
अगला है आपका नाम आंशिक समाकलन यानी न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन। तो आंकिक सॉरी आंशिक नहीं, आंकिक समाकलन। तो आंकिक में क्या करेंगे हम, जो न्यूमेरिकल इंटीग्रल्स होते हैं उनके बारे में जानेंगे। जैसे हम सिम्पसन लॉ पढ़ेंगे इसमें, ट्रिपेजॉइडल लॉ पढ़ेंगे इसमें, सिम्पसन समलंबी, ये सब हम नवे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। एंड अगला है हमारा दसवां, ये 2018 के बाद बाद से ऐड हुआ है चैप्टर आपका दसवां, पहले नहीं हुआ करता था। अब ये नए Syllabus के अकॉर्डिंग दसवां ऐड हो गया, जिसमें कि हम बीजीय समीकरणों का हल देखेंगे, वो भी आंकिक विधियों के द्वारा। तो ये बीएससी के कुछ चैप्टर्स हैं जो कि यहाँ डाल दिए गए हैं टॉपिक कुछ। तो यहाँ पर सॉल्यूशन जानेंगे हम एल्जेब्रिक इक्वेशंस का न्यूमेरिकल मेथड से। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, चार पांच मेथड है इसके, सबको सीखेंगे एक एक करके। तो मैं बात करूँ यहाँ पर हमें मेनली एक दो तीन चार, चार चैप्टर पढ़ने हैं और प्रत्येक चैप्टर से पाँच पाँच नंबर का एक क्वेश्चन जरूर आता है। इससे दो नंबर में भी पूछ लेता है कभी कभी निश्चित समाकलन से। बाकी जितने चैप्टर्स आपको दिखाई दे रहे हैं नीचे सबसे पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं। That means अगर मैं बात करूं यहाँ से तो पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह पाँच बीस, बीस से पच्चीस नंबर तक वेरी करता है चैप्टर आपका ईजिली। बीस से पच्चीस नंबर तक कौन सा सेकंड वाला पार्ट, ये जो पार्ट सेकंड है ये हमारा बीस से लेकर के और पच्चीस नंबर तक आएगा, ठीक है। मिनिमम बीस का, मैक्सिमम पच्चीस का जरूर आता है। That means बात करें मिनिमम तो पंद्रह और बीस, पैंतीस नंबर दोनों पार्ट के होगा, और मैक्सिमम बात करें पैंतालीस, तो पैंतीस से पैंतालीस तक ये दोनों पार्ट वेरी करते हैं आपके, ठीक है। या तो पैंतीस में तो मिनिमम आएगा ही आएगा, मैक्सिमम पैंतालीस तक जाता है, ठीक है। एंड बात करें हम इसकी पार्ट थर्ड की, तो पार्ट थर्ड और पार्ट फोर्थ में ज्योमेट्री है। तो पार्ट थर्ड में तो हमारी टू डी ज्योमेट्री है और पार्ट फोर में थ्री डी ज्योमेट्री है। टू डी मतलब होता है टू डायमेंशनल, यानी द्विविमीय है, जिसमें दो डायमेंशन होती है। तो इसमें केवल एक चैप्टर पढ़ना है हमें सर्किल के बारे में, वृत्त क्या होता है। तो जो आप नाइन्थ में या बचपन में पढ़े थे सेवन्थ एट्थ में, वो वाला सर्किल नहीं है यहाँ। सर्किल में यहाँ हम इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, किसी भी सर्किल की इक्वेशन क्या होती है, उसके सेंटर क्या होंगे, रेडियस क्या होंगे, मतलब एलजेब्रा की फॉर्म में हम सर्किल पढ़ने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। एंड बात करें इधर पार्ट फोर की, तो पार्ट फोर में हमारी थ्री डी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, यानी त्रिविमीय निर्देशांक ज्यामिति। इसमें तीन चैप्टर केवल, बहुत ईजी चैप्टर है तीनों। अंतरिक्ष में बिंदु यानी the point in space, space में पॉइंट्स के बारे में पढ़ेंगे हम। अगला समतल के बारे में पढ़ेंगे, प्लेन क्या होता है। एंड लास्ट पढ़ेंगे हम इसमें सरल रेखा, स्ट्रेट लाइन। तो ये जो नाइन्थ क्लास में आपने स्ट्रेट लाइन पढ़ी थी वो यहाँ नहीं पढ़ेंगे आप, वहाँ से थोड़ा सा ब्रॉड है ये, यानी कि Syllabus बढ़ गया है इसका। तो ये स्ट्रेट लाइन यहाँ अलग है, नाइन्थ वाली अलग थी, ये स्ट्रेट लाइन अलग है। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, बारी बारी से हम कवर करते चलेंगे सभी चैप्टर्स को। तो कुल मिला के अगर मैं बात करूं दोस्तों तो ये आपके टोटल चौदह चैप्टर्स हैं, ठीक है। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि मैं इसको मिटा के कुछ और बातें कर सकूं आपसे, ठीक है। तो देखिए ये आपका Syllabus हो गया। आज से ही आप Syllabus लिखना शुरू करेंगे। एंड अब आगे बात करते हैं लाइव क्लास के बारे में, टाइमिंग क्या रहेगी, कैसे कैसे हम क्लास को कंटिन्यू करेंगे, एंड आपको मुझसे कैसे जुड़ना है, किस समय जुड़ना है, WhatsApp ग्रुप से कैसे जुड़ेंगे आप, टेलीग्राम से कैसे जुड़ेंगे, एंड पीडीएफ वगैरह नोट्स वगैरह कैसे आपको मिलेंगे, यहाँ से सब कुछ मैं बताने वाला हूँ आपको, बहुत ध्यान से सुनना है आप, ठीक है। तो हमारी जो लाइव क्लासेज होंगी दोस्तों लाइव क्लासेस अभी ओनली फ़र्स्ट ईयर की क्लास चलेंगी सिर्फ लाइव। ये स्टार्ट होंगी आपकी तीन मई से, तीन मई से, ठीक है, लाइव क्लास। जिसमें कि मैथ की अगर मैं बात करूं, मैथ की क्लास की, तो मैथ की जो क्लास रहेगी आपकी दो बजे से टू पी एम से और तीन बजे तक, एक घंटे का लेक्चर रहेगा पूरा, जिसमें कि मैं आपको काफ़ी इजीली मैथ को समझा सकूं, ठीक है। तो मैथ का टाइम है आपका दो बजे से तीन बजे तक, तीन बजे से क्लास लाइव स्टार्ट होंगी आपकी दो से तीन, नोट कर लीजिएगा। एंड इसके बाद दूसरी क्लास होगी जो बच्चे सिविल और मैकेनिकल के हैं, सीएस वालों को छोड़ के सिविल और मैकेनिकल के जो बच्चे हैं उनके लिए अप्लाइड मैकेनिक्स भी पढ़ाया जाएगा। अप्लाइड मैकेनिक्स, अप्लाइड मैकेनिक्स बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जिसमें कि आप आगे जाके जब भी सोम पढ़ें या मॉस पढ़ते हैं या आप हाइड्रोलिक्स पढ़ते हैं तो उन सब में काफ़ी हेल्प करेगा आपको अप्लाइड मैकेनिक्स। इसमें भी मैं आपकी इसकी इंट्रो वीडियो भी लाऊंगा अभी जल्दी ही, जिसमें कि आप इसका Syllabus देखेंगे, क्या क्या Syllabus है, कैसे कवर करेंगे, कौन सा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसका यूज क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अप्लाइड मैकेनिक्स। जेई के पर्पज से भी इंपॉर्टेंट है, जेई में भी पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका जो टाइम रखेंगे हम, इसका टाइम दोस्तों शाम में रहेगा, यानी इवनिंग में आप सभी रिलैक्स करके आराम से, बीच में गैप रहेगा, तो आप नौ से नाइन पी एम से नाइन पी एम से और टेन पी एम ये लाइव क्लास का टाइम है अप्लाइड मैकेनिक्स का, ठीक है। शाम को नौ से दस पढ़ेंगे हम मैकेनिक्स, एंड दोपहर में दो से तीन पढ़ेंगे मैथमेटिक्स। और साथ साथ मैं आपको होमवर्क भी दिया करूंगा, सभी को कमेंट्स में अपना आंसर सेंड करने होंगे मुझे होमवर्क में। इसके अलावा आपको WhatsApp ग्रुप का लिंक भी दिया जाएगा, आप व्हाट्सअप से भी जुड़ सकते हैं। WhatsApp ग्रुप कुछ बच्चे पहले से जुड़े हुए हैं और जो नहीं जुड़े हैं WhatsApp ग्रुप से जुड़ेंगे, जो भी आपके डाउट्स होंगे उसमें पर्सनली मुझसे पूछ सकते हैं। हालांकि मैं नंबर भी यहाँ लिख देता हूँ अपना व्हाट्सअप नंबर, आप यहाँ से जुड़ सकते हैं मुझसे, nine seven two zero six four double eight six three WhatsApp group WhatsApp number है मेरा ये। और इसके अलावा मैं आपको WhatsApp ग्रुप का लिंक दूंगा, वहाँ से आप व्हाट्सअप पे भी ऐड हो सकते हैं। एंड टेलीग्राम पे कुछ बच्चे टेलीग्राम पे ऑलरेडी जुड़े हुए हैं, सौ डेढ़ सौ बच्चे, बाकी और भी बच्चे टेलीग्राम पर भी जुड़ जाएंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको दिया जाएगा। ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं, ताकि आपके कुछ डाउट्स रहते हैं, क्योंकि एक घंटे का सेशन रहेगा यहाँ, मैं पहले तो वो कराऊंगा जिससे कि आपको कुछ भी नहीं आता, वो जीरो लेवल से चलेंगे हम। इंटीग्रल जिन बच्चों को बिल्कुल नहीं आता, जो टेंथ से पढ़ के आए हैं, ट्वेल्थ जिन्होंने नहीं किया है, वो भी सीख सकें इसको। बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे समाकलन को। उसके बाद भी आपके कुछ डाउट्स रहते हैं, या बुक जिनके पास सार्थक वाली नहीं है, किसी ने एशियन की बुक ले रखी है, तो वे सभी अपने डाउट्स भी पूछ सकें। तो आप व्हाट्सएप पर या फिर टेलीग्राम पर मुझसे अपने डाउट्स पूछेंगे, या पर्सनल व्हाट्सअप नंबर भी है, यहाँ से भी पूछ सकते हैं, क्योंकि अब ऑफलाइन क्लास का कोई ऑप्शन नहीं है, अब सीधे ऑनलाइन क्लास चलेंगे एंड पूरी तरह से हम ऑनलाइन पढ़ने वाले हैं। तो आपको भी अब कोर्स अपना कवर कर लेना है, क्योंकि पूरे मई में तो लॉकडाउन रहेगा ही रहेगा। इसके बाद आपके एग्जाम जब भी होंगे जून जुलाई में, तो एकदम से एग्जाम हो जाएंगे, आपको बहुत प्रॉब्लम होगी उस समय अगर आप अभी कोर्स कवर नहीं करते हैं। बाई चांस आपको अगर पोस्ट पोन्ड भी कर दिया जाता है तो मैथमेटिक्स अगर आप इस बार नहीं पढ़ेंगे तो आपको थर्ड सेमेस्टर में जाकर के बहुत दिक्कत आएगी, जो मैकेनिकल और सीएस वाले बच्चे हैं, क्योंकि बिना इंटीग्रल के आप वो वाला मैथ बिल्कुल भी सॉल्व नहीं कर सकते। क्लियर ना? एंड अप्लाइड मैकेनिक्स की बात करें तो ये भी आपको सोम में जो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल या मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड है मैकेनिकल वालों के पास, उसमें एंड हाइड्रोलिक्स में भी बहुत हेल्प करेगा आपका। तो इसीलिए दोनों सब्जेक्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है। एग्जाम हो या ना हो, हमें ये मान के चलना एग्जाम हमारे होंगे, और नहीं भी होंगे तो हमें नॉलेज के लिए पढ़ना ही पढ़ना है। इसीलिए आपको तीन मई को सभी को जुड़ना है दो बजे। और उससे पहले आपको मैं ऑलरेडी इस वीडियो के माध्यम से अपना WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram channel सब कुछ दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन कैसे ऑन करते हैं, तो यहाँ पर वीडियो का नाम लिखा है, जैसे यहाँ पर टाइटल चल रहा है, वीडियो का नाम यहाँ कहीं भी लिखा है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो नीचे खुल के आ जाएगा, वो डिस्क्रिप्शन होता है। उसमें आपको जहाँ भी ब्लू कलर से लिंक, लिंक दिखाई देगी उस पर लिखा होगा व्हाट्सअप ग्रुप, तो व्हाट्सअप को ज्वाइन करना, टेलीग्राम पर टेलीग्राम को ज्वाइन करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और सबसे ज़रूरी चीज़ जो घंटी वाला बटन है, बेल आइकन, उसको दबा लेना, जिससे कि अगली जब भी हम क्लास लेके आएंगे तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन मिल सके। उम्मीद करता हूँ आपको Syllabus समझ में आ गया होगा, mathematics का Syllabus, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा बहुत जल्दी लाइव क्लास से पहले अप्लाइड मैकेनिक्स का Syllabus क्या है, एंड फिर हम लाइव क्लास में सभी को कवर करेंगे बारी बारी से, ठीक है। तो कमेंट्स करके जरूर लिखेंगे आप सभी कि वी आर वेटिंग सर, आप सबको लिखना आई एम वेटिंग या वी आर वेटिंग, यानी आपको इंतजार है हमारी क्लास का, आपको सबको लिखना जिससे कि हमें पॉजिटिव मोटिवेशन मिल सके। आप सभी को फुल सपोर्ट करना है अपने सभी दोस्तों में जो आपके साथ पढ़ते हो या कहीं और पढ़ते हो, सभी को लिंक शेयर करें चैनल का, जिससे कि सब हमारे साथ जुड़ सकें। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye, take care.